नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत कर रही हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। तो बेटा, आप सभी का six to eighth CBSE board से जो बच्चे पढ़ रहे हैं, सिक्स टू एट्थ रिज़ल्ट आ चुका है, आप लोगों ने देख लिया है। और अब उसके बाद नाइन्थ और 11th क्लास का रिज़ल्ट भी जल्द ही आप लोगों को पता चलने वाला है। इकतीस तारीख को परसों आप लोग आपका रिज़ल्ट देख पाएंगे। उसके साथ ही साथ नाइन्थ और 11th क्लास में इस बार कुछ पॉलिसी ऐसी है कि सभी बच्चे पास नहीं होंगे, उसमें से कुछ बच्चे हो सकते हैं कि उनके कंपार्टमेंट आ जाए या कुछ बच्चे ऐसे हो सकते हैं जो कि फेल रह जाएं। तो ये न्यूज़ उन वाले बच्चों के लिए है। इकतीस तारीख को जो बच्चों का कंपार्टमेंट आएगा उन बच्चों की डेट शीट सीबीएसई ने यहाँ पर अपलोड कर दी है। तो डेट शीट और क्या गाइडलाइंस हैं उसके बारे में आपको पता चलेगा इस वीडियो में। तो अगर आप शिक्षा प्रवाह पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें इसी तरह से सीबीएसई की हर अपडेट्स के लिए। सीबीएसई की कॉमन कंपार्टमेंट डेट शीट क्या रहेगी नाइन्थ और 11th क्लास के लिए, जो बच्चों ने सेशन 2022-23 में नाइन्थ और 11th का एग्ज़ाम दिया है। तो सभी गवर्नमेंट और गवर्नमेंट एडेड स्कूलों में यही डेट शीट फॉलो की जाएगी बेटा, ठीक है। और आपके जो कंपार्टमेंट वाले एग्ज़ाम हैं वो 17 अप्रैल 2023 से होंगे, 17 अप्रैल से, और आपका रिज़ल्ट आपको पता चल जाएगा इकतीस तारीख को, यानी कि परसों। मॉर्निंग और जर्नल और इवनिंग शिफ्ट सभी की डेट शीट यहाँ पर आप लोगों को दी गई है। तो टाइम को बहुत ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए और वीडियो को बहुत लंबा ना करते हुए हम चलते हैं डेट शीट पर। ये कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं इन्विजिलेटर्स के लिए, हेड ऑफ स्कूल के लिए, और ये है आप लोगों की डेट शीट। तो बेटा आप लोगों के जो compartment exam है नाइन्थ और 11th क्लास के वो शुरू हो जाएंगे 17 अप्रैल से, साढ़े दस से डेढ़ बजे के बीच आपके ये एग्ज़ाम होंगे। 17 तारीख को मंडे नाइन्थ क्लास के बच्चों का सोशल साइंस का पेपर है और 11th क्लास का हिंदी। और इसी तरह से 18 तारीख को अकाउंटेंसी, केमिस्ट्री और हिस्ट्री का पेपर है क्लास 11th का। 19 अप्रैल वेडनेसडे मैथ्स, सोशोलॉजी और इंजीनियरिंग ग्राफिक। 20 इकोनॉमिक्स, 24 natural science, physical, pol science. 25 तारीख को इंग्लिश, 26 को इंग्लिश नाइन्थ का और 11th का फिज़िकल एजुकेशन, 27 को 11th का मैथ्स, 28 को बिजनेस स्टडी, 29 को ज्योग्राफी, एक को होम साइंस और दो को संस्कृत और बायोलॉजी। इसके साथ ही साथ कुछ जो यहाँ पर आप लोगों के लिए गाइडलाइंस हैं वो हैं examination of the subject not covered in the date sheet is to be held at school level. कुछ सब्जेक्ट्स ऐसे हैं जिनको डेट शीट में मेंशन नहीं किया गया है, जैसे कि 11th में पेंटिंग होता है तो वो वाला जो पेपर है वो आपको स्कूल से ही उसकी टाइमिंग और डेट्स बताया जाएगा। और बाकी सब वही है कि पेपर से पहले पंद्रह मिनट पहले आपको क्वेश्चन पेपर इशू हो जाएगा पढ़ने के लिए, ठीक है। और लिखने का जो टाइम है वो साढ़े दस बजे से होगा। Duration of time of each subject is given on question paper पर मेंशन होगा कितने टाइम का पेपर है, ठीक है। और आप लोगों को एग्जामिनेशन सेंटर पर लेट नहीं पहुंचना है, टाइम से पहुंचना है, ठीक है, वरना आपकी एंट्री को रोका जा सकता है, हो सकता है आपको परीक्षा देने नहीं दिया जाए। तो सभी को पहले तो ऑल द बेस्ट. होप कि आप में से कोई भी बच्चे को कंपार्टमेंट ना आए, कोई भी फेल ना हो, आप सभी बहुत अच्छे मार्क्स लेकर के पास हों। लेकिन अगर कोई कंपार्टमेंट आ जाता है तो डरने की ज़रूरत नहीं है। डेट शीट आ गई है, आप लोग तैयारी कीजिएगा और अच्छे नंबरों से पास आप लोग होंगे, ठीक है बेटा। तो इसी के साथ वीडियो अगर आपको यूज़फुल लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए इस तरह की हर अपडेट के लिए। Thanks for watching guys.